नमस्कार, आप देख रहे हैं द खबरदार। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर।
आप देख रहे हैं द khabardar news. ये न्यूज चैनल नहीं, आपकी आवाज है। आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है, ना झुका सकता है। हम करते हैं सबको खबरदार।
Shivraj बोले-सिंधिया की वजह से Ladli Bahana योजना आई। Shivpuri में कहा, न ये कांग्रेस सरकार गिराते, न मैं चौथी बार सीएम बनता। पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj सिंह ने कहा, मैं अपने चौथे कार्यकाल में अगर Ladli Bahana योजना ला पाया तो उसका श्रेय ज्योतिरादित्य सिंधिया को जाता है। न सिंधिया कांग्रेस की सरकार गिराते और न मैं चौथी बार सीएम बनता और न योजना ला पाता। Shivraj सिंह चौहान गुरुवार को Shivpuri के कोलारस पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने गुना Shivpuri लोकसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित किया। पूर्व सीएम ने कहा, मध्यप्रदेश में महाराज ने कांग्रेस की हवा निकाल दी, तब से खड़ी ही नहीं हो पाई। अब मैं और सिंधिया साथ दिल्ली जाने वाले हैं, वहां खाली-पीली नहीं बैठेंगे। ऐसी सौगातें लाएंगे कि दुनिया देखती रह जाएगी। ये रिश्ता क्या कहलाता है, शिव और ज्योति भी है। बनी रहेगी जोड़ी, साथ काम करते रहेंगे। पूर्व सीएम Shivraj सिंह चौहान ने कहा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की दूरदृष्टि बहुत अच्छी है। वह सही समय पर गड़बड़ कांग्रेस को वह सही समय पर गड़बड़ कांग्रेस को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आ गए, क्योंकि आज कांग्रेस के पास अब न दशा है न दृष्टि बची है। इनका प्रधानमंत्री कौन होगा, धन्नू, पन्ना, कल्लू, मुन्ना या जुम्मन? पूर्व सीएम Shivraj सिंह ने इंडी गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा, इनका प्रधानमंत्री कौन होगा, धन्नू, पन्ना, कल्लू, मुन्ना या जुम्मन, इसमें से कौन? इसलिए कांग्रेस को अंधेरे में वोट देने से कोई फायदा नहीं है। उन्होंने कहा, लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री बनते हैं। आप जब बाजार में बैंगन भाजी खरीदने जाते हैं तो उलट पलट कर देखते हैं कि सड़ी तो नहीं है। मटका भी बजा कर देखते हैं कि टन टन बज रहा है कि नहीं। प्रधानमंत्री भी देखकर ही बनाएंगे। बताते चले कि Shivraj सिंह चौहान ने बुधवार को ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थन में तीन सभाओं को संबोधित किया। पहली सभा Shivpuri जिले के कोलारस में, दूसरी सभा अशोकनगर जिले के ईसागढ़ और तीसरी सभा गुना जिले की बमोरी में की। रस की सभा के दौरान ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मंच से कहा कि बेटी की शादी में माता-पिता बेटी के कन्यादान में अकेले बैठते थे, लेकिन मामा Shivraj सिंह चौहान ने सीएम बनने के बाद कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से MP की सरकार बेटियों की शादी में कन्यादान के लिए बैठने लगी है। जब जबकि कमलनाथ ने इस योजना को बंद कर प्रति बहनों को मिलने वाले इक्यावन हजार रुपए अपनी जेब में रख लिए थे।
सिंधिया ने कहा, Shivraj सिंह इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने प्रदेश में बहनों के लिए लाड़ली बहना योजना शुरू कर बहनों को सम्मान दिया। इस दौरान सिंधिया ने कहा कि अगर मैं 2020 में कांग्रेस की सरकार नहीं गिराता तो किसान सम्मान निधि और लाडली बहनों को पैसे नहीं मिलते। उस वक्त Shivraj सिंह ने पुनः मुख्यमंत्री बनकर कमलनाथ की जेब काटकर पैसा आप तक पहुंचाने का काम किया है। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द खबरदार।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।